आज के इस वीडियो में NFL के सेक्शन ए टेक्निकल क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि attendant grade one mechanical fitter post के लिए है। तो इस वीडियो में हम 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करने वाले हैं, जो कि हमारे एग्जाम्स में पूछे गए हुए हैं। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, question number first, slip gauge कितने ग्रेड में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर ग्रेड, यानी चार ग्रेड में पाए जाते हैं। कौन कौन से ग्रेड में पाए जाते हैं? तो grade zero, grade zero zero, grade one, grade two. Question number second, slip gauge को किस तापमान पर रखा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 20 डिग्री सेल्सियस पर इसे रखा जाता है। किसे? तो स्लिप गेज को। और ये जो गेज होता है, गेज का प्रयोग अत्यधिक मांस उत्पादन के लिए किया जाता है। और ये जो गेज होता है ये किस चीज़ का बना होता है? तो एलॉय स्टील का बना होता है। Question number third, slip gauge की दूसरी और तीसरी श्रेणी में कितनी स्लिप होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 49। और ये जो स्लिप गेज होता है, तो स्लिप गेज को जॉनसन गेज के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो स्लिप गेज की जो हार्डनेस होती है वो 63 HRC से अधिक होनी चाहिए। Next question, question number fourth, slip gauge की प्रथम श्रेणी में कितनी स्लिप होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 9। और ये जो स्लिप गेज जो होता है किस चीज़ का बना होता है? तो क्रोमियम स्टील का बना होता है और टंगस्टन कार्बाइड का भी बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, बड़े व्यास की शाफ्ट के लिए बियरिंग प्रयोग किए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्प्लिट या सेल बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, रिंगिंग विधि किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्लिप गेज, यानी कि स्लिप गेज से संबंधित है रिंगिंग विधि। और भारतीय स्टैंडर्ड के अनुसार स्लिप गेज की जो सूक्ष्मता का जो ग्रेड है वो कौन-कौन सा है? तो grade zero, grade zero zero, grade one, grade two ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, slip gauge की लिस्ट काउंट होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा zero point zero zero one M M होती है। किसकी? तो स्लिप गेज की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, slip gauge को सुरक्षा प्रदान करने के लिए प्रयोग, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोटेक्टर स्लिप का प्रयोग किया जाता है। और ये जो स्लिप गेज का दूसरा नाम कौन सा है, तो इसे गेज ब्लॉक भी कहा जाता है। किसे? तो स्लिप गेज को। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, B I S के अनुसार स्लिप गेज सेट में पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एम एक सौ बारह सेट में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, माइक्रोमीटर या वर्नियर कैलिपर की शुद्धता को चेक किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्लिप गेज के द्वारा चेक किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, bench vice का फिक्स्ड जबड़ा तथा चल जबड़ा प्रायः से बना होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कास्ट आयरन से बना होता है फिक्स्ड जबड़ा तथा चल जबड़ा। अब समझते हैं पॉइंट्स के बारे में। जब वर्कशॉप में जॉब को बनाया जाता है उसे अच्छे से पकड़ने के लिए जिस साधन का प्रयोग किया जाता है वह वाइस कहलाता है। यानी कि वाइस से ही हम क्या करते हैं, जॉब को पकड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve, bench vice का गाइड नट बनाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गन मेटल का बनाए जाते हैं। और ये जो गन मेटल होता है किस किस चीज़ से मिलकर बना होता है, तो कॉपर, जिंक और टिन, ये तीनों से मिलकर क्या होता है, बना होता है। Next question, question number thirteen, bench vice की ऊंचाई तक रखनी चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एल्बो, यानी कि केहुनी तक रखनी चाहिए। और ये जो बेंच वाइस होता है तो बी आई एस के अनुसार यह प्रायः 75 से 150 एम एम तक पाई जाती है। कौन? तो बेंच वाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, बेंच वाइस का माप लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जबड़े की चौड़ाई से लिया जाता है। किसका? तो बेंच वाइस का माप। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, बेंच वाइस को भी कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समानांतर जबड़ा भी इसे कहते हैं। इसका साइज यानी बेंच वाइस का साइज जा की चौड़ाई से लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16, pipe vice का प्रयोग बेलनाकार जॉब। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाइप वाइस का प्रयोग बेलनाकार जॉब पाइप पकड़ने के लिए किया जाता है।
Next question, question number seventeen, रेती यानी कि फाइल की बनी होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाई कार्बन स्टील की बनी होती है जो फाइल होती है। और ये जो फाइल है वह एक प्रकार का क्या है, कटिंग टूल है। Next question, question number eighteen, file यानी कि रेती का साइज लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पॉइंट से शोल्डर तक, यानी पॉइंट से लेकर शोल्डर तक जो होता है इसका साइज को लिया जाता है। और ये जो फाइल द्वारा बहुत कम धातु काटी जा सकती है और धातु छोटे-छोटे कणों के रूप में काटती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, फाइल यानी कि रेती का बीच का भाग में रखा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोटा तथा टेपर कन्वेक्स। और ये जो फाइल का जो हार्डनेस होता है वो 60 से चौंसठ यानी कि 60 से 64 एच आर सी होती है। किसकी? तो फाइल की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ वाली धातु के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम ऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21, low tensile strength वाली धातु के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 22, high grade wheel किन धातु पर प्रयोग किए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नर्म धातु पर प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 23, depth rule का प्रयोग अधिक लेने के लिए किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गहराई में माप, यानी कि डेप्थ रूल का प्रयोग अधिक गहराई में माप लेने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, कैलिपर रूल का प्रयोग माप लेने के लिए किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाहरी व भीतरी, यानी कि कैलिपर रूल का प्रयोग बाहरी व भीतरी माप लेने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, स्केल आदि के बनाए जाते हैं।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लकड़ी या प्लास्टिक, यानी कि स्केल लकड़ी या प्लास्टिक आदि के बनाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। तो आपको वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम से मिलता है। और अगर चाहते हैं इस वीडियो का पीडीएफ तो आप हमारे telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.
Yeah.